नमस्कार मेरे प्यारे देशवासियो, आज फिर एक बार मन की बात के इस कार्यक्रम में आप सबके साथ रूबरू होने का सौभाग्य मिला है। अभी कुछ दिन पहले बेंगलुरु में एक ऐतिहासिक क्रिकेट मैच हुआ। आप लोग भलीभांति समझ गए होंगे कि मैं bharat और अफ़गानिस्तान की टेस्ट मैच की बात कर रहा हूँ। यह अफ़गानिस्तान का पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच था और यह हर भारतीय के लिए गर्व की बात है कि अफ़गानिस्तान का यह ऐतिहासिक मैच bharat के साथ था। इस मैच में दोनों ही टीमों ने बेहतरीन प्रदर्शन किया और दूसरे अफ़गानिस्तान के ही एक बॉलर राशीद खान ने तो इस वर्ष आईपीएल में भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था। और मुझे याद है कि अफ़गानिस्तान के राष्ट्रपति श्रीमान अशरफ़ गनी ने मुझे टैग कर अपने ट्विटर पर लिखा था, अफ़गानिस्तान के लोगों को अपने हीरो राशीद खान पर अत्यंत गर्व है। मैं हमारे भारतीय मित्रों का भी आभारी हूँ जिन्होंने हमारे खिलाड़ियों को अपना कौशल दिखाने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रदान किया है। अफ़गानिस्तान में जो श्रेष्ठ है, राशीद उसका प्रतिनिधित्व करता है। वह क्रिकेट की दुनिया का एसेट है। और इसके साथसाथ उन्होंने थोड़ा मजाकिया अंदाज में ये भी लिखा, नहीं, हम उसे किसी को देने वाले नहीं हैं। यह मैच हम सब के लिए यादगार रहेगा। खैर, ये पहली मैच थी, इसलिए याद रहना तो बहुत स्वाभाविक है, लेकिन मुझे ये मैच किसी एक विशेष कारण से याद रहेगी। भारतीय टीम ने कुछ ऐसा किया जो पूरे विश्व के लिए एक मिसाल है। भारतीय टीम ने ट्रॉफी लेते समय एक विजेता टीम क्या कर सकती है, उन्होंने क्या किया, भारतीय टीम ने ट्रॉफी लेते समय अफ़गानिस्तान की टीम, जो कि पहली बार अंतर्राष्ट्रीय मैच खेल रही थी, अफ़गानिस्तान की टीम को आमंत्रित किया और दोनों टीमों ने साथ में फोटो ली। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट क्या होता है, स्पोर्ट्समैनशिप क्या होती है, इस एक घटना से हम अनुभव कर सकते हैं। खेल समाज को एकजुट करने और हमारे युवाओं का जो कौशल है, उनमें जो प्रतिभा है, उसे खोज निकालने का एक बेहतरीन तरीका है। bharat और अफ़गानिस्तान दोनों टीमों को मेरी शुभकामनाएँ हैं। मुझे उम्मीद है हम आगे भी इसी तरह एक दूसरे के साथ पूरे स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के साथ खेलेंगे भी, खिलेंगे भी।
नमस्कार, मैं रितेश श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं star news Bharat.
एक कदम, एक कदम स्वच्छता की ओर चले।